अगर हम लोग बात करते हैं केबल की, तो केबल का स्ट्रक्चर हम लोगों ने सीखा था। वहाँ पे मैंने आपको बड़े इंपॉर्टेंट चीज़ बताई थी कि अगर केबल को हम लोग एक रफ मॉडल बना लें तो बेसिकली उसके अंदर एक तो कोर होगी, ठीक है, तो कोर ऑफ कंडक्टर, ये कंडक्टर होगा, एंड इसके ऊपर होगा इंसुलेशन की लेयर होगी, this is your insulation layer, and then finally हम लोग इसके ऊपर करते हैं मेटल शीट, मेटल शीट, ठीक है। <clears throat> तो ये तीन चीज़ें हम लोगों ने अगर किसी भी कोर को पकड़ लें, मतलब केबल को, चाहे हल्की क्वालिटी का हो या फिर हैवी ड्यूटी हो, ये तीन चीज़ें उसके अंदर मौजूद होंगी। इसके ऊपर हम आर्मरिंग, सर्विंग, बैंडिंग, ये सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है, ये तीन चीज़ें मौजूद होंगी। नाउ इसके अंदर अगर हम लोग बात करते हैं फेज़ करंट, तो फेज़ करंट हमारा फ्लो करता है कंडक्टर के अंदर, यानी कि कोर के अंदर। अगर हम इसका क्रॉस सेक्शनल व्यू देखें तो ये कुछ इस तरीके का दिखेगा क्रॉस सेक्शनल व्यू, जिसमें ग्रीन डॉट ये क्या दिखा रहा है, ये करंट दिखा रहा है, कंडक्शन करंट जो कंडक्टर के अंदर फ्लो कर रही है, मेटल शीट है, and this is your insulator. Now अगर आपको बड़े ध्यान से याद हो, हमने बहुत बार ये चर्चा करी कैपेसिटेंस की, तो कभी भी दो मेटल प्लेट्स, दो मेटल शीट, जो कि दो मेटल शीट और उनके बीच में अगर एक इंसुलेटर है और ये दोनों मेटल शीट जो हैं ये अब there exist a phase difference, sorry potential difference, अगर इनके बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस एग्जिस्ट करता है, ठीक है, तो दो metal sheet separated by insulator and there exist a potential difference act as a capacitor. तो देखो यहाँ पे एक हो गया ये कंडक्टर, ये हो गया मेटल का, और एक हो गई ये मेटल शीट, तो दो मेटल शीट हो गई एंड सेपरेटेड बाई इंसुलेटर, ये हो गया इंसुलेटर, और दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस अलग अलग होगा। ये एक सर्टेन पोटेंशियल होगा, मान के चलते हैं 11 kV, और मेटल शीट जो होती है ये अर्थ एंड होगी, मान के चलते हैं, तो ये हो गया 0, तो there is a potential difference, तो this will system will act as a capacitor. तो यानी कि यहाँ से पिक्चर में आ जाता है कैपेसिटेंस ऑफ केबल, यानी केबल के अंदर जो कैपेसिटेंस फॉर्म होता है between metal sheet and the conductor, ठीक है, ये इसके अंदर फॉर्म होता है। नाउ अगर हम बात करें ये जो कैपेसिटेंस हमारा फॉर्म हुआ है ये किसके बीच में हुआ है, कई बार ये पूछ लिया जाता है। तो ये बेसिकली अगर हम सिंपली बात करें तो मेटल शीट और कंडक्टर के बीच में, हालांकि एक कैपेसिटेंस फेज होता है लाइन, यानी कि ये तो हो गया आपका मेटल शीट और कंडक्टर के बीच में। अच्छा, 3 कोर केबल होगी तो 3 कोर केबल में कैपेसिटेंस जो होगा वो आपस में भी फॉर्म होगा इस तरीके से, ठीक है। इसकी चर्चा हम लोग कैपेसिटेंस वाले लेक्चर में करेंगे, ठीक है, कैपेसिटेंस वाला लेक्चर जो है उसके अंदर इसके अंदर चर्चा करेंगे, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे, और वहाँ डिटेल में सीखेंगे कि भाई किस तरीके से ये सारी चीज़ें हो रही हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। नाउ अगर हम बात करें इसी कैपेसिटेंस, इसी मॉडल को पकड़ के चलें तो ये जो कैपेसिटेंस जो फॉर्म हुआ है, ठीक है, between metal sheet and the conductor, ये दो तरीके का हो सकता है। एक हो सकता है लॉसलेस कैपेसिटर, यहाँ जो कैपेसिटेंस फॉर्म हो रहा है, जो कैपेसिटर बन रहा है वो लॉसलेस हो सकता है, यानी कि आइडियल, ठीक है, और एक हो सकता है लॉसी कैपेसिटर। हम सब लोग जानते हैं कि जो कैपेसिटर होता है या तो आइडियल होगा या फिर लॉसलेस कैपेसिटर होता है। तो ये दो तरीके के कैपेसिटेंस फॉर्म होते हैं, ठीक है। तो हम लोग आइडियल कैपेसिटर को बहुत अच्छे से जानते हैं, हमें पता है कि इसको सिंपली रिप्रेजेंट कर सकते हैं। लेकिन जब बात होती है प्रैक्टिकल कैपेसिटर की, ठीक है, तो प्रैक्टिकली जब भी हम रिप्रेजेंट करते हैं प्रैक्टिकल कैपेसिटर का क्या मतलब हो गया है, देखो आइडियल को पहले समझ लो। आइडियल कैपेसिटर मतलब जिसके अंदर केवल जो चार्जिंग करंट फ्लो करेगा, यानी कि ये जो कैपेसिटर करंट मांगेगा वो पूरा का पूरा यूज़ करेगा इस कैपेसिटर को चार्ज करने के लिए, यानी कि इस कैपेसिटर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड को स्टोर करने के लिए, ठीक है।
समझ में आ रही बात ये। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे प्रैक्टिकल कैपेसिटर की, तो प्रैक्टिकल मतलब जो भी चार्जिंग करंट ये कैपेसिटर मांगेगा उसके दो काम होंगे, एक होगा लॉसेज में कुछ खपत हो जाएगी और दूसरा होगा यहाँ पे कैपेसिटर को चार्ज करने का काम। तो कैपेसिटर चार्ज तो प्राइमरी है, पर सेकेंडरी जो यानी कि कुछ कंपोनेंट जो होगा वो लॉसेज में खर्च होगा, यानी कि वो कैपेसिटर जो प्रैक्टिकल कैपेसिटर होगा वहाँ हीटिंग होगी, लॉसेज होंगे। तो वहाँ पे इस तरीके कैपेसिटर को रिप्रेजेंट करने के लिए, प्रैक्टिकल कैपेसिटर को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं ये पर्टिकुलर रेजिस्टेंस, ठीक है। ये रेजिस्टेंस क्या दिखाता है, this will represent the losses. इसके ऊपर आगे बड़ी डिटेल में चर्चा करेंगे। तो this is your lossy capacitor, इसका नाम आपने बहुत सुना होगा, खासकर EMFT, electromagnetic field theory जब भी आप पढ़ोगे तो लॉसी कैपेसिटर बहुत ज़्यादा तुम्हारे सामने आएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली प्रैक्टिकल कैपेसिटर होता है, प्रैक्टिकल कैपेसिटर, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो this is the one of the important thing. तो यहाँ पे ये जो प्रैक्टिकल कैपेसिटर है यानी कि लॉसी कैपेसिटर, इसके अंदर जो रेजिस्टेंस में कह सकते हो जो लॉस कंपोनेंट है उसकी वजह से लॉसेज हो रहे हैं वो आ जाते हैं हमारे dielectric losses के अंदर, ठीक है। तो आज इसी के ऊपर बड़ी डिटेल में चर्चा करेंगे। मेरा नाम प्रांजल है और आज बात करेंगे dielectric loss क्या होता है और कितनी पावर लॉस होगी dielectric के अंदर अगर हम किसी केबल के अंदर इंसुलेटर का या dielectric का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अभी हमने पीछे सीखा, तो दोनों का मॉडल सर्किट बना लेते हैं, इक्विवेलेंट सर्किट। तो लॉसलेस dielectric जब भी बनाओगे तो उसके अंदर सिंपली क्या होगा, लॉसलेस dielectric यानी कि प्योर इंसुलेटर बनाओगे तो it will act as a capacitor की तरह वर्क करेगा। ये बीच में इंसुलेटर भरा हुआ है और इधर इधर मेटल शीट्स हैं, ठीक है। तो अब ऐसे में ये जो कैपेसिटर होगा ये एक चार्जिंग करंट मांगेगा, ठीक है। कैपेसिटर जब भी फॉर्म होगा, जैसे हमने देखा था ट्रांसमिशन लाइन में मैंने बताया था कि जो कैपेसिटेंस फॉर्म होता है उसकी वजह से एक चार्जिंग करंट फ्लो करेगी, तो वैसे ही केबल के अंदर भी होगी चार्जिंग करंट। और आपको पता है केबल के अंदर मैंने ऑलरेडी बता रखा है जो कैपेसिटेंस फॉर्म होगा वो 20 to 30% होगा कैपेसिटेंस जो फॉर्म होता है इन ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन। तो समझ में आ रहा है कि 20 से 30 गुना ज़्यादा कैपेसिटेंस है, तो चार्जिंग करंट भी बहुत हैवी होगी, तो इसे हल्के में नहीं ले सकते। और ऐसा इस वजह से भी है क्योंकि कंडक्टर बहुत पास पास होते हैं, ठीक है। ये क्लियर हो गया यहाँ पे। तो एक तो चार्जिंग करंट फ्लो होगी, अब ये जो चार्जिंग करंट फ्लो होगी, ठीक है, ये इसमें भी फ्लो हो रही है लॉसलेस dielectric में भी, और लॉस वाला लॉसी dielectric में भी फ्लो होगी ना। जब हम लोग बात करते हैं लॉसी dielectric की, तो इसके अंदर जो चार्जिंग करंट है उसके दो कंपोनेंट, एक है IC, IC means capacitive component, यानी कि वो करंट जो कैपेसिटर को चार्ज करेगी, या कह सकते हो अगर केबल की बात कर लें तो इस कंडक्टर और मेटल शीट के बीच में क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड स्टोर होकर रहेगी। तो इलेक्ट्रिक फील्ड स्टोर करने में जो करंट की जरूरत पड़ेगी, this one is your IC component हो गया, ठीक है, प्योरली लीडिंग कंपोनेंट। Now दूसरा कंपोनेंट होगा यहाँ पे रिप्रेजेंट करेगा IL, which is the loss component. अब ये जो लॉस कंपोनेंट है ये क्या होगा, ये पास होगा इस पर्टिकुलर रेजिस्टेंस से जिसको हमने RL लिखा हुआ। RL क्या सिग्निफाई कर रहा है, dielectric losses को सिग्निफाई कर रहा है, ठीक है। बहुत ध्यान से समझ लेना, एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है जो बहुत बड़ा कंफ्यूजन रहता है। मैं कह रहा हूँ अगर dielectric losses जो हैं, ठीक है, बहुत ध्यान समझना, dielectric losses अगर ज़ीरो हो जाएं तो ऐसे में RL की वैल्यू कितनी होगी, तो भैया RL की वैल्यू होगी इन्फानाइट। समझ में आ रही बात ये? क्यों? क्योंकि अगर dielectric losses ज़ीरो हैं तो हम क्या चाहते हैं, तो IL, अगर dielectric losses ज़ीरो हैं तो IL zero होगा। अब IL कब ज़ीरो होगा, यानी कि यहाँ से ये फ्लो होने वाला करंट कब ज़ीरो होगा, जब रेजिस्टेंस RL जो है वो इन्फानाइट हो जाए। तो ये बात ध्यान से समझ लेना। गलती क्या होती है, हमें लगता है कि dielectric loss को सिग्निफाई कर रहा है तो अगर RL की वैल्यू ज़्यादा होगी तो लॉसेज जो हैं वो ज़्यादा होंगे। ये बहुत ही रॉन्ग स्टेटमेंट है। क्लियर हो रहा है? क्योंकि लॉसेज RL की वैल्यू पे डिपेंड कर रहे हैं, पर मेनली डिपेंड कर रहे हैं करंट पे, क्योंकि dielectric losses होते कितने, IL का होल स्क्वायर RL। समझ में आ रहा है? These are the dielectric losses. तो अगर हम मतलब बिल्कुल बेसिक पे चले जाएं तो यहाँ पे ये क्या हीटिंग, ये हम बात कर रहे हैं प्योरली हीटिंग की, अगर केवल हीटिंग वाले को कंसिडर कर रहे हैं, समझ में आ रही बात ये। तो IL का होल स्क्वायर RL, यानी कि अल्टीमेटली करंट पे तो डिपेंड कर ही रहा है मैटर पूरा का पूरा, ठीक है। तो यहाँ पे जो लॉसेज होंगे वो मेनली किस पे होंगे, मेनली because of होंगे आपके जो भी हैं वो because of होंगे करंट की वजह से, जो लीकेज करंट हमारा फ्लो कर रहा है या लॉस कंपोनेंट, ठीक है, इसकी वजह से हमारे मेन होंगे ना। अब ये जो भी तुम्हारा लॉस कंपोनेंट है ये रेजिस्टेंस पे डिपेंड करेगा। अगर RL की वैल्यू इन्फानाइट हो गई तो कोई भी करंट यहाँ से फ्लो नहीं करेगा, जैसा कि यहाँ पे अगर तुमसे कहा जाए लॉसलेस dielectric में RL की वैल्यू कितनी होगी, ये क्वेश्चन काफ़ी बार आया हुआ है, तो RL की वैल्यू होगी इन्फानाइट। कैसे देख सकते हो यहाँ पे भाई, इसको मैं कह सकता हूँ this is your RL, तो यहाँ पे RL की वैल्यू कितनी है, RL की वैल्यू है यहाँ पे इन्फानाइट। इसीलिए देखो यहाँ पे कोई करंट, वैसे भी आपको पता होगा ओपन सर्किट जब भी हम बात करते हैं, समझ लो इसको, ओपन सर्किट जब हम बात करते हैं तो रेजिस्टेंस की वैल्यू इन्फानाइट होती है, जीरो नहीं होती है। होता क्या ना, हम लोग का जनरली कंसेप्शन होता है कि यार जो लोड बढ़ रहा है मतलब रेजिस्टेंस बढ़ रहा है, लोड कम हो रहा है मतलब रेजिस्टेंस कम हो रहा है, जबकि उल्टा है, लोड बढ़ रहा है का मतलब करंट बढ़ रहा है तो रेजिस्टेंस कम हो रहा होगा उस पर्टिकुलर लाइन में, ठीक है, और लोड कम हो रहा है इसका मतलब रेजिस्टेंस की वैल्यू बढ़ रही है और करंट की वैल्यू कम हो रही है। तो ये बात आपको ध्यान से रखनी है। तो यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, इसके ऊपर क्वेश्चन आ जाएंगे, वाइवा में पूछ लिया जाएगा तो काफ़ी चांसेस हैं गलत होने के, तो इसलिए बड़े ध्यान से समझना। तो अगर हम चाहते हैं हमारे dielectric losses बिल्कुल भी ना हो तो RL should be infinity, यानी कि अगर लॉसलेस dielectric में तुमसे कोई पूछ ले कि RL की वैल्यू कितनी है तो जीरो मत बोल देना, इन्फिनिटी होगी। क्यों? क्योंकि अगर हम RL की वैल्यू जीरो बोल देंगे, अगर RL की वैल्यू जीरो होती तो ये शॉर्ट सर्किट हो जाता, तो सारा का सारा current I equal to IL में कन्वर्ट हो जाता। समझ में आ रही बात ये? तो इसीलिए RL जो सिग्निफाई तो कर रहा है dielectric losses को, पर क्या कर रहा है, इनडायरेक्टली कर रहा है। यानी कि अगर dielectric losses तुम चाहते हो जीरो हो तो IL equal to zero होना चाहिए, तो RL equal to infinity. अगर हम चाहते हैं कि dielectric losses ही सब कुछ हो, यानी कि मैक्सिमम हो dielectric losses, तो उसके लिए क्या होना चाहिए, उसके लिए करंट IL केवल इक्वल टू I के बराबर होना चाहिए, यानी कि सारा का सारा करंट लॉस में जाना चाहिए। तो ऐसे केस में क्या होगा, अगर सारा का सारा करंट तुम चाहते हो लॉस में चला जाए तो ऐसे केस में क्या होगा, रेजिस्टेंस RL कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तभी तो अगर रेजिस्टेंस RL zero होगा मतलब मिनिमम होगा, तो ऐसे केस में क्या होगा, सारा का सारा करंट जो होगा वो यहाँ से फ्लो कर जाएगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो जीरो मतलब इन the sense अगर मिनिमम होगा, एग्जैक्टली बात करें तो मिनिमम होगा तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, तो जितना भी करंट है वो सबका सब लॉसेज में चला जाएगा। So that is a very important part. तो रेजिस्टेंस अगर कम होगा RL की वैल्यू, तो भी उससे वो क्या दिखा रहा है कि मतलब ज़्यादा लॉसेज हो रहे हैं। तो RL की वैल्यू सिग्निफाई कर रही है dielectric losses को, लेकिन कैसे, अगर RL की वैल्यू ज़्यादा है तो इसका मतलब लॉसेज कम हो रहे हैं, और RL की वैल्यू कम है इसका मतलब लॉसेज ज़्यादा हो रहे हैं, इस तरीके से। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। Now next बात कर लेते हैं dielectric losses की। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि अगर मान के चलते हैं IL हमारा ये लॉस कंपोनेंट है जो इधर फ्लो कर रहा है, और RL क्या है, लीकेज वो सॉरी रेजिस्टेंस है, लॉस कंपोनेंट, लॉस रेजिस्टेंस को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो IL का होल स्क्वायर RL ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, रिप्रेजेंट करेगा power loss in lossy dielectric, यानी कि प्रैक्टिकल dielectric के अंदर जो भी लॉसेज हैं उनको ये रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, अच्छा अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ ले कि यार आखिर dielectric के अंदर लॉस हो क्यों रहे हैं, तो उसके दो वजहें हैं, बड़ी वजहें हो सकती और भी हों, पर मेन दो वजहें हैं। सबसे पहले है इलेक्ट्रिक हिस्टेरिसिस। Now आपने BH curve पढ़ा होगा, ठीक है, तो BH curve आपको याद होगा जब हम लोग ट्रांसफार्मर फेरोमैग्नेटिक कोर का इस्तेमाल करते हैं, कई लेक्चर मैंने कवर करा है, तो वहाँ पे हिस्टेरिसिस लॉसेज होते हैं। हिस्टेरिसिस क्यों होते हैं? क्योंकि क्या होता है कि डायपोल को हम लोग बार बार अल्टरनेटिंग, जब भी हम लोग AC की बात करेंगे, अल्टरनेटिंग करंट की, अल्टरनेटिंग फील्ड की, तो डायपोल्स को बार बार अलाइंग रीअलाइंग होना पड़ता है। तो ऐसे अलाइंग और रीअलाइंग होने में जो भी मॉलिकुलर फ्रिक्शन फेस करना पड़ता है उसकी वजह से हीटिंग क्रिएट होती है, और ये रिप्रेजेंट करता है कर्व का एरिया। तो हिस्टेरिसिस कर्व का एरिया जो है this one representing ये वाला, तो ये जो है ये रिप्रेजेंट करता है, BH curve का भी ऐसी कर्व बनता है, तो इसके अंदर ये क्या रिप्रेजेंट करता है, हिस्टेरिसिस लॉसेज, यानी कि वो लॉसेज जो बार बार अल्टरनेटिंग फील्ड होने के कारण मॉलिक्यूल के डायपोल्स के अलाइंग और रीअलाइंग होने में खर्च हो रही है, ठीक है, जो डेवलप हो रही फ्रिक्शन से, ठीक है। क्योंकि देखो यार हर कोई सॉलिड है, तो सॉलिड के अंदर जब भी हम एटम्स को या डायपोल्स को बार बार एक पर्टिकुलर डायरेक्शन से चेंज करके उनकी ओरिएंटेशन चेंज करेंगे तो आपस में मॉलिक्यूलर फ्रिक्शन होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, वहाँ पे हीटिंग होगी, जनरेट होगी। तो एक तो हो गया इलेक्ट्रिकल हिस्टेरिसिस। तो जैसा BH curve में मैग्नेटिक फील्ड के साथ होता था वैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण इसके अंदर dielectric के अंदर भी होगा, ठीक है। इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा कि जो dielectrics होते हैं उनके अंदर भी इलेक्ट्रिकल हिस्टेरिसिस के ऊपर पढ़ना पड़ेगा। अगर नहीं पता है तो कमेंट सेक्शन में डाल देना इलेक्ट्रिक हिस्टेरिसिस, तो इसके लिए मैं सेपरेट लेक्चर बना दूंगा मटेरियल वाले सेक्शन में। तो इलेक्ट्रिकल हिस्टेरिसिस हालांकि बिल्कुल सिमिलर होता है, ठीक है। दूसरी सबसे बड़ी वजह क्या है, दूसरी वजह है लीकेज करंट लॉस। अब हम लोगों ने अभी जब हमने लास्ट लेक्चर देखा था रेजिस्टेंस वाला, तो मैंने आपको वहाँ पे बताया था कि इंसुलेटर जो होता है उसका हीरोइक एक्ट काम करता है। काम क्या होता है उसका, मेन पर्पस होता है कि भाई करंट को कंडक्टर के अंदर बने रहने देना। पर हम सब जानते हैं कि इंसुलेटर जो होते हैं प्रैक्टिकल होते हैं, तो वो 100% करंट को अंदर रोक नहीं पाते हैं और कुछ करंट लीक आउट हो जाती है। तो हमने देखा भी था कि रेडियली लीक आउट हो रही थी, याद है, रेडियल और एक्सियल फ्लो के बारे में बात करी थी, तो रेडियली लीक आउट हो गई। अब ये जो करंट रेडियली लीक आउट हुई है, जब ये इंसुलेटर के अंदर से होते हुए जाएगी तो इंसुलेटर जो है वो कुछ रेजिस्टेंस ऑफर करेगा। अब ये जो रेजिस्टेंस होता है, this is the what we called resistance of cable के नाम से भी इसे हम जानते हैं। बेसिकली होता ये क्या है, रेजिस्टेंस ऑफ इंसुलेटर। और ये कितना होता है, ये होता है rho divide by 2 pi L L into L N R2 by R1। याद आ गया, अभी लास्ट लेक्चर में हमने इसके ऊपर थोड़े दिन पहले चर्चा करी है। So this is the particular part, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो this is the resistance of the particular insulation जो ऑफर करेगा उस लीकेज करंट को। अब क्या होगा, जब ये करंट, लीकेज करंट ये पास होगी इस तरीके से रेडियली, ठीक है, कंडक्टर से निकल के मेटल शीट की तरफ जब जाएगी तो रास्ते में जो उसे इंसुलेटर रेजिस्टेंस फेस करना पड़ेगा, उसकी वजह से भी तो हीटिंग होगी क्रिएट, तो वो हीटिंग हो गई I square R insulator. समझ में आ रहा है, लीकेज करंट अगर आई है तो उसकी वजह से I square R insulator का ये आपका क्या हो गया, ये हो गई आपकी लीकेज की वजह से जो लॉसेज हो रहे होंगे। तो this is what we called leakage current losses. तो इंसुलेटर का जो रेजिस्टेंस ऑफर करता है उस लीकेज करंट को, वो भी आपका यहाँ पे उसकी वजह से भी हीटिंग होती है। तो इस वजह से क्या होता है कि अच्छा, dielectric loss महसूस कैसे होगा, केबल गर्म पड़ जाएगी, ध्यान रखना। जैसे मान लो कोई पूछ ले कि अच्छा कैसे महसूस करोगे, तो केबल के अंदर जो इंसुलेटर हमने लगा रखा है ना, इंसुलेटर गर्म पड़ने लगेगा। So these are the one of the important causes, ठीक है। तो ये दो मेन कॉज हैं जो मैंने यहाँ पे कवर कर दिए। नाउ अगर हम बात करें फेजर डायग्राम की, इसी सर्किट का अगर फेजर डायग्राम बनाए, जो कि one of the most important है, काफ़ी पेपर में क्वेश्चन आता है, गेट तक में आ चुका है इस पर अच्छा क्वेश्चन। तो ये हमारे पास टोटल करंट था, ये दो पार्ट्स में बट गया, एक था कैपेसिटिव कंपोनेंट और एक था लीकेज कंपोनेंट। अब देखो फेजर डायग्राम बनाने से पहले अगर इसकी इक्वेशन लिखें तो ये क्या होगा, फेजर सम होगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर देखो यहाँ पे फेज डिफरेंस है। जब हम कैपेसिटर की बात करते हैं तो इसके अंदर जो करंट होता है वो वोल्टेज से 90 डिग्री लीड करता है, जबकि रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो इसमें करंट और वोल्टेज दोनों के दोनों सेम फेज में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, ये चीज़ समझ में आती है। तो अब क्योंकि there is a phase difference, तो हमें क्या करना पड़ेगा, फेजर डायग्राम बनाना पड़ेगा, and I is the phasor sum, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे बार लगा रखा है। तो हर चीज़ के पीछे रीज़न बता रहा हूँ। तो ये हो गया तुम्हारा जो टोटल चार्जिंग करंट जो एक कैपेसिटर की वजह से फ्लो होगी। तो this is the charging current जो कि कैपेसिटर मांगेगा। उसके अंदर दो कंपोनेंट, एक कंपोनेंट जो कैपेसिटर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड बनाने में हेल्प करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड बनाने में, जिसको हम कहेंगे कैपेसिटिव कंपोनेंट, यानी कि जो इंसुलेटर और मेटल शीट और कंडक्टर के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगी, तो ये करंट वहाँ पे हेल्प आउट करेगा उस इलेक्ट्रिक फील्ड को सेटअप करने में। This is your capacitive component. Now the next component is the IL। ये क्या है, ये वो लॉस कंपोनेंट है। ये क्या है, इसका मेन काम क्या होगा, ये सिग्निफाई करेगा कि कितनी एनर्जी लॉस हो रही है। यानी कि जो तुम्हारा इंसुलेटर है अगर वो आइडियल होता तो गर्म नहीं पड़ता, अगर गर्म पड़ रहा है इसका मतलब कुछ एनर्जी लीक हो रही है, लॉस हो रही है, तो वो जो गर्म पड़ रहा है this is what we called power loss, और ये जो है ये लॉस कंपोनेंट है। तो IL एक मेजर रोल प्ले करेगा लॉसेस को सिग्निफाई करने में, यानी कि जो इंसुलेटर गर्म पड़ा है उसके लिए ये जिम्मेदार है, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। ना अगर हम लोग इनका फेजर डायग्राम बनाएं तो मान के चलते हैं एक्स एक्सिस पे ले लेते हैं वोल्टेज और वाई एक्सिस पे ले लेते हैं करंट। अब देखो मैंने अभी बताया कि अगर वोल्टेज की बात करें तो इसके अंदर RL के अंदर जो करंट फ्लो कर रही IL, ये फेज में होगी वोल्टेज के, तो IL is in the phase with the voltage, तो इसीलिए मैंने इसको नीचे बना दिया है सेम फेज में। ना अगर IC की बात कर लें तो IC जो है वो क्या होगी, वो 90 डिग्री लीड कर रही होगी, 90 डिग्री लीड, आपको पता है ना कैपेसिटर के अंदर करंट 90 डिग्री लीड करती है, तो IC क्या कर रही होगी, 90 डिग्री लीड कर रही होगी वोल्टेज से, तो इसीलिए मैंने IC को परपेंडिकुलर बना रखा है। क्लियर हो गया यहाँ पे। ना इन दोनों का जो नेट रिजल्टेंट होगा वो मैंने यहाँ पे अगर हम लोग इस तरीके से लॉ लगा के काम करेंगे तो ये जो फेजर सम का जो रिजल्टेंट आएगा, this should be the resultant I। तो ये हो गया इसका फेजर डायग्राम, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। I hope इतना समझ में आ गया होगा, ठीक है। नाउ अब जरा एंगल मार्क कर लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, one of the most important angle समझ लो। देखो आपको मैंने हमेशा बताया वोल्टेज और करंट इनके बीच में जो फेज एंगल बनता है, इनके बीच में जो एंगल बनता है, this is what we called power factor angle। हमेशा याद रखना, चाहे आपने मेरे ट्रांसफार्मर के लेक्चर देखे हो, चाहे आपने मेरे अल्टरनेटर के लेक्चर देखे हो, जब भी वोल्टेज और करंट के बीच में जो एंगल बनता है, this is what we called power factor angle। तो इसको मैंने मार्क कर दिया है पावर फैक्टर एंगल फाई से, करंट एंड वोल्टेज के बीच में, ठीक है। करंट कौन सा है, चार्जिंग करंट जो मांगा गया था कैपेसिटर के द्वारा, ठीक है। नाउ अगर हम बात करते हैं, ये तो हो गया यहाँ पे फाई हो गया। नाउ ये जो बचा हुआ एंगल है, ठीक है, यानी कि 90 माइनस फाई, तो पावर फैक्टर को अगर 90 में से माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा, तो वो एंगल को हमने नाम दे दिया डेल्टा। तो this is your delta, और इसको हम कह देते हैं लॉस एंगल। बहुत important, this is what we called loss angle. Clear हो गया यहाँ पे। तो ये क्या है, ये इंडिकेट कर रहा है लॉसेस को, क्योंकि देखो डेल्टा जितना ज़्यादा होगा, बहुत ध्यान से समझ लेना, अब इसका मतलब समझ लो, ये क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है power factor of the dielectric। तो ये जितना ज़्यादा होगा, यानी कि जितना करंट इधर की तरफ शिफ्ट होगी, उतना पावर फैक्टर 90 की तरफ चलता चला जाएगा, कॉस 90 की तरफ, ठीक है, क्लियर हो गया। पहली बात तो ये। दूसरी बात समझ लो, डेल्टा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, लॉस एंगल। अब ये कैसे रिप्रेजेंट कर रहा है लॉसेस को, तो देखो जितना ज़्यादा डेल्टा, अब डेल्टा अगर बढ़ाओगे तो डेल्टा कब बढ़ेगा, डेल्टा तब बढ़ेगा जब ये आई जो है ये नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाए, और ये कब शिफ्ट होगा, जब IL बड़ा हो जाए। यानी कि अगर लीके जो लॉस कंपोनेंट है ये ज़्यादा होगा IC से, तो ऐसे केस में जो टोटल एपरेंट करंट है, जो टोटल नेट करंट मांग रहे हो, वो क्या होगा, टूवर्ड्स वोल्टेज चली जाएगी भी। तो ऐसे केस में क्या होगा, ये डेल्टा एंगल बढ़ जाएगा। तो डेल्टा एंगल का बढ़ना डायरेक्टली रिप्रेजेंट कर रहा है लॉसेस को। तो जितना ज़्यादा डेल्टा होगा उतने ज़्यादा लॉसेस हो रहे होंगे किसी भी केबल में। क्लियर हो गया, that is the importance of delta. इसके ऊपर डिटेल में चर्चा करेंगे हम लोग आने वाले समय में, क्योंकि पावर फैक्टर जो है one of the important part है, power factor and load angle delta, load angle नहीं लॉस एंगल, लॉस एंगल delta, इनके ऊपर बड़ी डिटेल में हम लोग चर्चा करेंगे इस लेक्चर में, प्लस एक सेपरेट लेक्चर इसके लिए मैंने रखा हुआ है वहाँ पे, ठीक है, क्लियर हो गया। तो अब देखो आईसी, अगर हम इसको निकालने की कोशिश करें आईसी को in terms of capital I, तो आईसी को हम कह सकते हैं आई साइन फाई, ठीक है, ये तुम्हारा फाई है तो आई साइन फाई हो गया, और IR को कह सकते हैं, यानी कि IR कह लो या इसे IL लिख लो, यार मैंने IL लिखा है, ठीक है, IR नहीं IL कर लेना इसे। तो IL क्या है, IL equal to I cos phi. तो पहले तो ये हो गया इन टर्म्स ऑफ I हमने लिख लिए। नाउ अगर मैं कहूँ कि सर एक्चुअल वैल्यू क्या होगी, तो देखो हम जानते हैं कि जो कैपेसिटेंस करंट जाता है V upon XC होता है, और ये कितना होता है V, बल्कि यहाँ पे JXC कर लो तो V, और इसको हम कह सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, 1 अपॉन, ये 1 अपॉन आएगा, सॉरी XC होता है, तो ये कितना होगा 1 अपॉन जे ओमेगा सी होता है, तो equal to J omega C V, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो अगर हम लोग मैग्नीट्यूड केवल ले लें तो J omega C is the correct answer. तो ओमेगा सी J omega C V। Clear हो गया यहाँ पे। तो यहाँ पे जे लगा सकते हो, जे क्या केवल के जे क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, लीडिंग पार्ट। तो क्योंकि मैंने फेजर में लीडिंग दिखा दिया है तो इसलिए लगाने की जरूरत नहीं है। क्लियर हो गया यहाँ पे। वहीं पे अगर हम लोग बात करते हैं इसकी, ठीक है, IL की, तो IL equal to कितना होगा, जो तुमने सप्लाई वोल्टेज लगाया हुआ है, this one is the supply voltage V, V divide by RL। तो ये मैंने डायरेक्टली यहाँ पे लिख दिया है। क्लियर हो गया, समझ में आ गई बात ये। एंड यहाँ पे ये हो गया तुम्हारा C। Clear है। तो this is the particular part जिससे हम लोग फेजर डायग्राम से समझ सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग निकाल लेते हैं पावर लॉस इन केबल की, केबल के अंदर पावर लॉस आखिर हो कितनी रही है। तो हमने अभी पीछे देखा कि IL is the main culprit, ठीक है। तो हमने देखा था, अगर सर्किट आपको याद हो तो कैपेसिटर था, वहाँ से जा रही थी टोटल करंट I मांगी थी और यहाँ जा रही थी IC, और यहाँ पे था resistance and this one representing IL, ठीक है, लॉस कंपोनेंट। तो जो इसके अंदर पावर वेस्ट होगी उसको हम लिख सकते हैं V into IL। तो हमने लिख दिया पावर लॉस जो हो रही होगी वो V into IL हो रही होगी सिंपली। Now IL को अगर हम लोग लिखें, ठीक है, तो IL को अगर हम लोग, ये रहा IL, अब IL को अगर मैं रिप्रेजेंट करने की कोशिश करूं इन टर्म्स ऑफ I तो क्या लिख सकता हूं, IL अभी हमने पीछे निकाला equal to I cos phi, ठीक है, तो इसका कॉस फाई कंपोनेंट, तो ये लिख लिया मैंने I cos phi, सही है। नाउ अगर हम इस पर्टिकुलर ट्राइंगल को देखें, इस वाले ट्राइंगल को, तो हम कह सकते हैं कि IC जो है वो equal to I cos delta है, ठीक है। तो यहाँ से आई को हम क्या लिख सकते हैं, IC divide by cos delta, ठीक है। तो मैंने यहाँ से लिख दिया आई को क्या लिख दिया, IC divide by cos delta, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो अभी हमारे पास ये पर्टिकुलर चीज़ें आ गई हैं, V into IC divide by cos delta into cos phi. Now अगर हम फाई को ध्यान से देखें तो फाई को हम कह सकते हैं 90 माइनस डेल्टा कह सकता हूँ मैं फाई को, ठीक है। तो इसको मैंने लिख दिया 90 माइनस डेल्टा, इस फाई को हमने लिख दिया 90 माइनस डेल्टा। अब cos 90 minus theta equal to कितना होता है, साइन थीटा होता है, ठीक है। Cos 90 minus theta equal to sine theta, तो साइन डेल्टा आ गया। तो हम लिख सकते हैं V into IC divide by cos delta into sine delta. Now sine delta divide by cos delta, this is what we call tan delta, ठीक है। This is also called known as loss tangent, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट याद रखना, इसके ऊपर क्वेश्चन मिलेगा मिलेगा। तो this is what we call loss tangent. तो इस पर काफ़ी क्वेश्चंस आए हुए हैं। इवन आपको याद होगा, आपने मेरा अगर मटेरियल वाला लेक्चर देखा होगा कॉम्प्लेक्स dielectric, तो वहाँ पर भी मैंने loss tangent को थोड़ा सा कवर कराया है। हालांकि उसमें जो dielectric losses हैं उनको अलग रेजिस्टेंस से रिप्रेजेंट करा है, उसमें एक सीरीज रेजिस्टेंस को भी मैंने रिप्रेजेंट करा हुआ है, ठीक है। ESR I think कहते थे, इलेक्ट्रिकल सीरीज रेजिस्टेंस, ऐसी कुछ करके इक्विवेलेंट सीरीज रेजिस्टेंस करके मैंने रिप्रेजेंट करा है। तो उसको जरा जान से देख लेना, वो देखना और ये देखना, तो पूरा क्लियर हो जाएगा, सारी चीज़ें क्लियर हो गया। यहाँ पे कॉम्प्लेक्स dielectric constant को हमने वहाँ पे कवर करा था। खैर, so V into IC into tan delta, clear हो गया, यहाँ पे टेन डेल्टा आ गया। अब देखो IC को हम लोग क्या लिख सकते हैं, IC को, IC equal to अपन पीछे देखा था IC equal to V into omega C, तो यहाँ लिख लिया V into omega C, तो V into omega C, tan delta, और इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे तो V square omega C tan delta. This is the very important formula of power loss. तो अगर कोई तुमसे पूछ ले कि केबल आप लेके आए हो, बिल्कुल सही बात है, और वो केबल जो है वो गर्म हो रहा है, तो वो जो गर्म हो रहा है उसके अंदर कितनी पावर लॉस हो रही है, तो वो आप कह दोगे V square into omega C tan delta. Clear हो गया यहाँ पे, I hope समझ में आ गया। This is a very important conclusion. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है और इसके ऊपर अच्छे खासे क्वेश्चंस आए हुए हैं सारे एग्जाम्स में। ना यहाँ पे कुछ फीचर्स की बात कर लें, जैसा कि हम लोग हर बार करते हैं कि बस डेरिवेशन करा के नहीं छोड़ेंगे, कुछ ना कुछ आपको अंदर की डिटेल इंसाइट देंगे। तो जैसे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, आज की मॉडर्न केबल जो होते हैं उनके अंदर जो पावर फैक्टर होता है वो 10 की पावर -3 रेंज का होता है। क्लियर हो गया। जबकि जो लॉस एंगल होता है, यानी कि हम बात कर रहे हैं डेल्टा की, वो 10 की पावर -3 रेडियन के रेंज का होता है। ठीक है, क्लियर हो गया। अच्छा, साथ ही साथ याद रखना, अगर हम मॉडर्न केबल की बात कर ही रहे हैं तो बिलो 66 kV, अगर 66 kV के नीचे काम कर रहे हो तो लॉसेस इग्नोर कर देंगे। यानी कि अगर तुम्हारे घर में या कहीं ऐसी जगह पे हम लोग केबल ले रहे हैं, मॉडर्न केबल हैं, नए बढ़िया टेक्नोलॉजी केबल हैं और बिलो 66 kV काम कर रहे हो, तो यार उसमें हमें लॉसेज लेने की ज़रूरत नहीं, लॉसेज इग्नोर कर सकते हो। लेकिन अगर तुम 66 kV के ऊपर काम कर रहे हो तो लॉसेज आपको कंसिडर करने पड़ेंगे, क्योंकि अच्छे खासे लॉसेज हो रहे होंगे। तो 66 के नीचे काम करोगे तो लॉसेज को हटा दो, पावर लॉस कैलकुलेशन छोड़ दो। लेकिन अगर 66 के ऊपर काम कर रहे हो केवी के याद रखना, तो आपको लॉसेज कंसिडर करने पड़ेंगे। ये बात हो रही मॉडर्न केबल की, ठीक है। तीसरा बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ लो, इंसुलेटर। यहाँ मैंने कुछ नाम लिखे हुए हैं बड़े फेमस जो हमने कवर करे हैं अब तक। Impregnated paper, oil filled paper, PVC, XLP, ये हमने कवर करे हैं। तो इसमें अगर हम बात करी जाए कि कितना लॉस होगा, टेन डेल्टा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, loss tangent, this one representing loss tangent, ठीक है। तो कितने लॉसेज होते हैं, तो अगर इम्प्रेग्नेटेड पेपर की बात करो तो 0.01 इसकी वैल्यू होती है। ऑयल फील्ड पेपर की बात करोगे तो 0.004, 0.1, 0.0004, यानी कि सबसे कम XLP की वैल्यू कितनी निकल गई, 0.0004। इतने कम जो होंगे इसके अंदर dielectric losses होंगे, क्योंकि loss tangent मतलब dielectric losses कम होंगे, क्योंकि हम एवरेज वैल्यू की बात करें टेन डेल्टा, भाई टेन डेल्टा अगर कम होगा तो पावर लॉस भी तो कम हो जाएगा, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंट कर रहा है ये डेल्टा loss tangent को। क्लियर हो गया, लॉस एंगल को, ठीक है। तो XLP जो है इस पर्टिकुलर डेटा के अगर हम, ये तो डेटा मैंने आपको दे दिया, इसकी हम लोग एनालिसिस अगर करें तो यहाँ से क्या निकल के आता है कि XLP बहुत ही बढ़िया इंसुलेटर है, क्लोज टू लॉसलेस dielectric का काम करता है। अच्छा, सबसे बेकार कौन सा है, तो देखो PVC जो है उसके अंदर लॉसेज यार बहुत हो रहे हैं, तो हो सकता है बढ़िया इंसुलेशन करता हो लेकिन लॉसेज के मामले में भी ये पीछे नहीं है। सबसे ज़्यादा लॉसेज जो हो रहे हैं वो हो रहे हैं हमारे PVC के अंदर। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। ऑयल फील्ड पेपर के अंदर और कम हो रहे हैं, समझ में आ रही है, यानी कि दूसरे नंबर, पहले नंबर पे XLP है जिसके अंदर जो टेन डेल्टा है वो इतना कम है, यानी कि सबसे कम लॉसेज इसी में हो रहे हैं। दूसरा उसके बाद किसका नंबर है, ऑयल फील्ड पेपर, इसके अंदर भी लॉसेज बहुत कम हो रहे होते हैं, तो this will also act as a lossless, ठीक है। क्लियर हो रहा है, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी। तो I hope आपको लेक्चर अब तक पसंद आएगा। नाउ अगर हम बात करते हैं पावर फैक्टर की, ये तो होगी loss tangent की बात, लेकिन अगर पावर फैक्टर की बात करते हैं तो पावर फैक्टर और केबल का क्या रिलेशन है, केबल का पावर फैक्टर कितना होता है, साथ ही साथ टेम्परेचर का क्या रिलेशन है, ठीक है, वोल्टेज का क्या रिलेशन है पावर फैक्टर के साथ, ये सारे पे ऊपर बहुत भर भर के क्वेश्चन आए हुए हैं एग्जाम्स में। तो इनको हम लोग कवर करेंगे सेपरेट लेक्चर में, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी बड़ा हो गया है। जाते जाते अगर इस लेक्चर की या पुराने लेक्चर्स की पीडीएफ चाहते हो तो मेंबरशिप का ग्रुप ज्वाइन कर लेना, और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो AE JE level के, तो आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। इस प्रीवियस ईयर पेपर मैंने डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ बताए हैं, जिसमें ना केवल वो क्वेश्चन बल्कि उसके आसपास के 10-20 क्वेश्चन हमने कवर करे हैं। तो जाके देखो, अच्छा लगेगा और बहुत ही कम कॉस्ट है, जस्ट 60 रुपीज़ कॉस्ट है, तो बेनिफिट उठाओ। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।